झूठ के तह तक जाकर पहुंचाएँगे आपको सच्चाई तक। आपको मिलेंगे आपके हर सवाल के जवाब, क्योंकि आपके वार्ड के नगर सेवक से करेंगे हम सीधे सवाल। देने होंगे उनको सभी सवालों के जवाब। क्या कहता है ये पाँच साल का अनुभव? क्या किया, क्या कर सकते थे? ऐसी तमाम बातों की चर्चा के लिए हम आपके सामने ला रही हैं हमारा नया कार्यक्रम, नगर सेवक आपके द्वार। नमस्कार, INBCN News की नगर सेवक आपके द्वार इस कार्यक्रम में मैं हूं रूपा पंडित। आज हमारे साथ हमने स्टूडियो में खास तौर पर आमंत्रित किया है नगर सेविका प्रभाग क्रमांक 22 की, साथ ही nagpur महानगर पालिका एवं सभापति गांधीबाग जोन की, साथ ही समाज सेविका श्रद्धा पाठक मैम को। मैम, सबसे पहले तो आपका हमारे स्टूडियो में आने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।
धन्यवाद।
दोस्तों, नगर सेवक आपके द्वार इस कार्यक्रम में हम आपकी ही समस्याओं से आपके वार्ड के नगर सेवक को रूबरू करवाते हैं, ताकि बहुत सी जाने अनजाने में ऐसी बहुत सी समस्याएँ होती हैं जो आपके नगर सेवक तो नहीं पहुँच पाती है। ऐसे में हमारे माध्यम से आपकी सभी समस्याओं से हम जो है आपके वार्ड के नगर सेवक एवं नगर सेविका से बात करते हैं। अ, श्रद्धा मैम, सबसे पहले तो ये बताइए कि आपका, अ, राजकीय करियर की शुरुआत कैसे हुई? जैसे कि आप नगर सेविका हैं, तो आपके मन में कब आया कि एक, अ, समाज सेवा के साथ ही साथ राजकीय करियर में भी जाना चाहिए?
एक्चुअली मैं बहुत बचपन से राष्ट्र सेविका समिति का काम करती थी।
हम्म।
उसके बाद विद्यार्थी परिषद का काम शुरू किया और तब से लगने लगा कि जब तक हम लोग ये समाज की सब गतिविधियों में हम लोग जब तक एक्टिव नहीं होते तब तक कुछ होने वाला नहीं है।
जी। हम्म, हम्म,
तो कॉलेज इलेक्शन से शुरू हुआ मेरा ये काम अभी महानगर पालिका के इलेक्शन तक आ पहुँचा है।
हम्म, हम्म। जी।
बस यही एक है कि वो शुरुआत ही मेरी कॉलेज के जीवन से हुई है पूरी।
जी। नहीं तो कई बार ऐसा होता है कि हमारे दिमाग में होता है कि हमें समाज के लिए कुछ करना है, तो समाज सेवा के साथ-साथ आपने अपना राजनीतिक करियर शुरुआत किया या फिर जो राजनीतिक करियर था वो आपके घर से ही शुरुआत हुई है?
नहीं, घर से तो शुरुआत नहीं हुई है।
जी।
अम, विद्यार्थी परिषद का काम जब हम करते थे तब हम हम लोग हम लोग कॉलेज में काम करते थे और तब अल-, अलग-अलग गतियों, गतिविधियां में हम लोग जब काम करते हैं, अलग-अलग बाग में काम करते हैं, तो ध्यान में आता है कि नहीं यहाँ पे ये होना चाहिए, यहाँ पे ये होना चाहिए।
जी। हम्म, हम्म। हम्म।
और एक वो जो एक हम लोग जवान रहते हैं तो एक अलग, अ, अपना दिमाग काम करता है।
हम्म, हम्म, हम्म। जी, बिल्कुल।
और तब से लग रहा था कि नहीं, मैं जो कुछ काम करूँगी तो इस राजकीय क्षेत्र में काम करूँगी और उसी उपलक्ष्य में मैंने मेरा पूरा करियर उसी, अ, ध्यान को मद्देनजर रखते हुए मैंने अपना पूरा प्लानिंग किया और वैसे ही अपना काम करते रही निरंतर और आज यहाँ तक पहुँची हूँ।
हम्म, हम्म, हम्म। हम्म, जी। मैम, आपके, अ, राजनीतिक करियर में ऐसा कभी कोई टर्निंग पॉइंट आया जब आपको ऐसा लगा कि नहीं, हमारे समाज में ऐसे भी बहुत से लोग हैं जिनके लिए कोई ध्यान नहीं देता या फिर कोई उपेक्षा का शिकार है? हमने सुना है कि एक समय बहुत ज़्यादा बारिश आ गई थी, तो बारिश के समय में आपने एक परिवार में अनाज को भीगते हुए देखा और उस समय आपका जो प्रयास था वो काबिले तारीफ था, तो कैसी सिचुएशन थी वो उस समय की?
जी। जी। ये जो आप इंसिडेंस बता रहे हैं मैडम, ये है 19 जून 2017।
जी।
अ, मैं जस्ट nagpur आई क्योंकि उस दिन मेरे हस्बैंड का रहता है जन्मदिन और मैं nagpur आई और nagpur में बारिश ही बारिश थी, जहाँ वहाँ पानी था।
हम्म, हम्म। हम्म, हम्म।
और अ, गंगाबाई घाट के अपोजिट में एक अपनी सुदर्शन कॉलोनी है और वहाँ पे रात को मुझे बुलाया गया।
जी।
पंप निका, निकाल के पानी निकाला, गडर साफ किए रात को, सब मशीन बुलवाई, फायर ब्रिगेड को बु-, बुलवाया। और माननीय प्रवीण जी दटके थे अपने तब, उन्होंने भी मुझे तब सब ये सब मशीनरी लाने में मदद की वहाँ पे। और बाद में जब मैंने महिलाओं से बात की तो एक घर में मैं वहाँ पे गई, रात के साढ़े, साधारण दस साढ़े दस बजे होंगे मैडम, और देखा तो वो जो माँ थी वो घर की, उसने मुझे भीगी हुई रोटियाँ दिखाई और मुझे बहुत यानी अच्छा नहीं लगा कि अगर कोई आज दिन भर काम करता है और शाम को बच्चों को कुछ खिलाना है, कुछ ज़्यादा तो नहीं, दाल चावल खिलाएंगे या फिर सब्जी रोटी खिलाएंगे, जो भी बनता है वो माँ वो बच्चों को खिलाती है।
हम्म, हम्म। हम्म, हम्म, हम्म। हम्म,
और वो जब खिला नहीं पाती तो वो एक, एक तरफ बारिश का पानी था और एक तरफ वो माँ के आंखों का पानी था। और तब लगा कि नहीं, यहाँ पे कुछ करना चाहिए। इसलिए मेरा जो जिस उस दिन उस वर्ष जो निधि हमारा हमको मिला नगर सेवक को, तो मेरा पहला काम था कि मैंने वो सु-, सुदर्शन कॉलोनी का जो मेन गडर लाइन का काम है वो हाथ में लिया और पहला काम मैंने वो किया कि नहीं, इतना भी नहीं होना चाहिए कि इतनी बारिश पड़ रही और लोगों के मुंह से खाना निकल छीन ले रहे हैं, ऐसा कुछ नहीं होना चाहिए।
बराबर।
और ये बहुत बड़ा टर्निंग पॉइंट मेरे लाइफ में था जो मैंने उस रात देखा, वो बहुत ही म-, मुझे, अ, अ, ये करने वाला था, मन को उद्विग्न करने वाला था,
जी। मतलब लाइफ में एक ये भी भयानक सीन आपने देखा कि जहाँ बेचारे लोग दिन भर मजदूरी करके रात में अनाज, अ, खाने के लिए रहते हैं, तो ये बारिश जो है उनके पूरे अनाज को खत्म कर दिया।
ब-, भयानक सीन था वो। रात को अनाज को, अनाज तो एक तरफ मैडम वो रोटियां दिखा रही थी मुझे।
दोस्तों, INBCN की खास नगर सेवक आपके द्वार इस कार्यक्रम में वक्त हो चला एक छोटे से ब्रेक का, मिलते हैं इस ब्रेक के बाद।
ब्रेक के बाद एक बार फिर आप सभी का स्वागत है। नगर सेवक आपके द्वार इस कार्यक्रम में आज हमने अपने स्टूडियो में खास तौर पर आमंत्रित किया है प्रभाग क्रमांक 22 की नगर सेविका श्रद्धा पाठक मैम को। मैम, अ, मैं उन्हें आपसे पूछ रही थी कि आप अखिल भारतीय विद्यार्थी परिषद की सक्रिय सदस्य रही हैं, जिसमें आपने विविध कॉलेजों के इलेक्शन में भी पार्टिसिपेट किया है, तो उस समय का आपका अनुभव कैसा रहा?
उस समय का अनुभव तो ऐसा है कि वो तो एक बहुत सुनहरे दिन रहते हैं हर कॉलेज विद्यार्थी के जीवन में।
हम्म, हम्म। बिल्कुल।
और ये जो संगठन है अखिल भारतीय विद्यार्थी परिषद, यही एक ऐसी जैसे एक खान रहती है ना जिसमें हीरे निकलते हैं, यानी तो वो निकलने वाली एक ये है।
हम्म, हम्म। बिल्कुल।
और उसमें एक बार अगर कोई आ गया तो वो पूरा बनकर बाहर निकलता है। तो हर हर एक कॉलेज में हम लोग आंदोलन करते थे और वहाँ के आंदोलन आंदोलन कैसे रहते थे कि चौदह अगस्त मशाल मोर्चा, फिर कहीं पे रास्ता रोको आंदोलन, रास्ते पर सो जाओ, फिर पुलिस आएंगी मारेगी, फिर अरेस्ट करेंगी, या फिर किसी का लाइट फोड़ दो, ऐसे सब लाइट फोड़ दो यानी किसी मंत्री के गाड़ी का लाइट फोड़ना, अलग अलग आंदोलन होते थे।
हम्म, हम्म। हम्म, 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 हम्म,
इसके अलावा जो मीटिंग रहती थी, एक शिस्त रहती थी वहाँ पे पूरा, तो वो सब उसमें एक आदमी तैयार होने का वो एक है, जरिया है।
हम्म, हम्म, हम्म,
अगर वो उसमें अगर कोई आता है और बराबर पढ़ता है, खुद को वैसे बदलता है वो ढांचे में, तो वो बहुत बड़ा काम कर सकता है।
मतलब रूल रेगुलेशन और डिसिप्लिन के साथ जो है अखिल भारतीय विद्यार्थी परिषद का कार्य है।
बिल्कुल, डिस मेन बिल्कुल, हाँ।
और, अ, फिर भी मैम एक समय होता है जब विद्यार्थी जीवन में ऐसा लगता है कि थोड़ा मौज मस्ती का काम रहता है, करना चाहिए, फ्रेंड्स के साथ घूमना फिरना, लेकिन आपने इस, अ, कदम की ओर, अ, मतलब इस ओर कदम रखा, तो आपको कभी परिवार की तरफ से नहीं मतलब रोका गया?
हाँ। हाँ, जब मैं विद्यार्थी परिषद का काम करती थी तो वो साल था उन्नीस सौ नाइनटीन एटी नाइन, नाइनटीन नाइन्टी का वो समय था जब मैं विद्यार्थी परिषद का काम शुरू किया।
अच्छा। हाँ, हाँ, हाँ।
तब एक लड़की ने लड़कों के साथ काम करना यानी लोग अलग नज़र से देखते थे।
बहुत बड़ी बात है, हाँ।
बहुत बड़ी बात थी कि इनके यहाँ ये कार्यकर्ता क्यों आ रहे हैं बार बार, इनके यहाँ किस चीज़ की मीटिंग हो रही है, ये लड़की क्यों बार बार विद्यार्थी परिषद कार्य कार्यालय जा रही है, फिर ये क्यों ये आंदोलन में जा रही है।
जी। हम्म, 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 हम्म। बिल्कुल, बिल्कुल। हम्म,
तो ये सब एक नज़र से लोग देखते थे। खैर शुरू शुरू में माता पिता ने तो कुछ बोला नहीं, लेकिन उनको पता हो गया था कि ये काम करने वाली है।
हम्म,
और जब कार्यकर्ता घर पर आते थे तो उनको भी ये एक विश्वास हो गया कि नहीं, हमारी लड़की अच्छे संगठन में काम कर रही है और वो अच्छा काम करेगी।
हम्म, अच्छा।
तो उन्होंने भी कभी रोका नहीं। सिर्फ रोकने का एक वजह था, जब मैं कॉलेज इलेक्शन में कैंपेन करने के लिए जाती थी तो उनको, उनमें सिपेन बेरार कॉलेज में थी, महल का जो तुलसी बाग का जो सिपेन बेरार कॉलेज है वहाँ पे मैं पढ़ती थी।
हम्म, हम्म, जी।
और वहाँ का इलेक्शन बहुत ही अलग किस्म का था। तो मेरे पापा को बहुत बुरा लगता था कि ये क्यों इलेक्शन में जा रही, मीटिंग कर रही, आंदोलन कर रही, कार्यक्रम ले रही, ये तो ठीक है, पर ये इलेक्शन में जाने का क्या कि क्या वजह है इसकी कि इलेक्शन में जा रही है।
हम्म, हम्म, हुँ, हुँ। हुँ, हुँ।
और दूसरी बात, जब मैं राम जन्मभूमि का अपना छः दिसंबर का हुआ तो मैं एक महीना पहले हम लोग यहाँ से हमारा विद्यार्थी परिषद का एक जत्था निकला था nagpur से, तो मैं उस वक्त बहुत ही कड़े विरोध के साथ घर छोड़कर निकली थी और वो मेरे जीवन का बहुत बड़ा टर्निंग पॉइंट था।
हुँ, हुँ। जी। अरे! हाँ, हाँ।
और बाकी बाकी आदमी बाद में भी फिर मेरे मम्मी पापा को या पिताजी को पता चल गया कि अभी ये लड़की रुकने वाली नहीं है, तो उन्होंने भी फिर थोड़ी सी मुझे ढिलाई दे ही दी।
नहीं है। हुँ, हुँ, हुँ।
<laughs>
मतलब चलता रहा आपका ये जो सफ़र था।
हाँ बिल्कुल, सफर चलता रहा और कारवां बनता गया।
जी, जी, जी।
<laughs>
अब जैसा कि आपने इतनी सारी चीज़ें कहा कि शुरू-शुरू में अ, परिवार का विरोध था, लेकिन बाद में जब सबको पता चल गया कि नहीं, अब जो होता है ना किसी में देशभक्ति, समाज सेवा का जो जज़्बा होता है कूट-कूट के भरा रहता है, वो उनकी बेटी में भरा है, तो उन्होंने भी शायद आपको नहीं रोका।
हम्म हम्म।
फिर भी मैम मैं पूछना चाहूँगी कि आप अपने जीवन में आदर्श के व्यक्ति और राजकीय गुरु किसे मानती है?
आदर्श व्यक्ति के लिए मैं जहाँ तक स्वामी विवेकानंद जी को पढ़ती हूँ, वो मेरे आदर्श व्यक्ति है।
जी। हुँ, हुँ।
राजमाता जिजाऊ साहेब भोसले जो शिवाजी महाराज की मातोश्री रह चुकी है, वो मेरी आदर्श है।
हुँ, हुँ।
और इनके ही मैं किताब और ये सब पढ़ते पढ़ते आगे बढ़ती आई हूँ अब तक। और अपने ना, nagpur में दो ने, नेता है जिनको कोई चुनौती नहीं दे सकता, वो है माननीय नितिन जी गडकरी और माननीय देवेंद्र जी फडणवीस।
हुँ, हुँ।
इनकी इनके जो काम आते हैं, जो टीवी पर, न्यूज़ चैनल पर अलग-अलग जगह दिखाते हैं, वो मैं बड़ी दिल दिलचस्पी से देखती हूँ।
हुँ।
उनके लाइव शो देखती हूँ मैं, और उससे मैं मुझे बहुत अच्छा लगता है और मुझे सीख मिलती है कि आगे क्या करना चाहिए।
जी।
तो ये दो मेरे राजकीय गुरु हैं।
जी। अ, मैम ये बताइए कि आप अपनी बस्ती में <coughs> समस्याओं को सुलझाने के लिए क्या करती है? आ और साथ ही साथ हमने सुना है कि आप अपने एरिया में जो है लोगों को एकजुट करने के लिए कई तरह के सामाजिक और धार्मिक कार्यक्रम लेती हैं।
जी।
तो कुछ अ, चंद शब्दों में हमें बताएँ।
जी, भारतीय पार्टी हमको आ, हर वक्त एक नया उपक्रम देती है।
हुँ, हुँ।
उसके अलावा भी आ, मैंने कुछ उपक्रम अपने आ, प्रभाग में शुरू किए हुए।
हुँ, हुँ।
तो पहला तो मेरा उपक्रम ये था कि हमारे प्रभाग में तेली समाज भवन करके तेलीपुरा नाकाड़े मोहल्ला में एक समाज भवन है, वहाँ पे उसकी बहुत दुर्दशा थी, वहाँ पे बहुत गैर व्यवहार हो रहे थे, महिलाएं त्रस्त थी वो सब व्यवहारों से।
हुँ, हुँ। हुँ, हुँ।
और महिलाएं मेरे यहाँ आई, कंप्लेंट की, हमने ताले लगाए, वो ताले ताले तोड़ दिए गए। फिर बाद में मैंने वो महिलाओं को संगठित किया, सिर्फ आठ दस महिलाओं को संगठित किया, एक योगा वर्ग चालू किया और अभी वहाँ पे अच्छा महिलाओं का संगठन हुआ है।
हुँ, हुँ।
अभी उन्होंने वो योगाभ्यास की परीक्षाएं दी, उसमें बड़ी प्रमाण पे उत्तीर्ण हुई और उन्होंने अपना योगा क्लास वहाँ पे चालू किया।
क्या बात हुँ, हुँ।
सभापति थी तब मैंने वहाँ पे एक प्रोजेक्ट डाला था कि यहाँ पे बस्ती के लोगों के लिए दवाखाने की बहुत ज़रूरत है, क्योंकि हर कोई प्राइवेट डॉक्टर के पास नहीं जा सकता।
हम्म, हम्म। बिल्कुल।
उसके पहले जब मैं नगर सेविका हुई 2017 में, 2017 से 2019 तक मैंने कंटिन्यू वहाँ पे गुरुवार शुक्रवार गुरुवार शुक्रवार का दवाखाना चलाया।
हम्म। हम्म, हम्म।
माननीय नितिन जी गडकरी का जो दीनदयाल उपाध्याय इंस्टीट्यूट ऑफ वो है, उसकी उपलब्ध उसको साथ में लेकर वो दवाखाना चलाया।
हम्म, हम्म, हम्म। जी।
वहाँ पे बहुत सारे ब्रेस्ट कैंसर का चेकअप किया, जिनका हार्ट का प्रॉब्लम था उनकी शस्त्रक्रियाएं करवाई गई, मोतियाबिंद का ऑपरेशन करवाया गया। और फिर बाद में corona लगा, फिर वो सब बंद हो गया। फिर मैं जब सभापति हुई तो एक ये डाला था कि यहाँ पे एक नागरिक सुविधा केंद्र आपल्याला ये डॉक्टर चाहिए यहाँ पे, क्योंकि लोग प्राइवेट में इतनी फी नहीं दे सकते हैं।
बिल्कुल। नहीं दे पाएंगे।
तो अभी वहाँ पे दो महीने से वो भी चालू हो गया है। और लोग, मुझे तो पता नहीं था, लेकिन लोगों ने मुझे बताया कि वहाँ पे खांसी के दवाई अच्छी मिलती है, बुखार पे अच्छी दवाई मिलती है। दो डॉक्टर और चार नर्स वहाँ पे काम करते हैं।
जी।
ये एक भाग है।
ये सारी चीजें आपके पद में रहते हुए ही हुई है?
आ, हाँ, ये सारी चीजें मैं पद में थी तभी ये सब करवाया था।
जी। हम्म।
बाद में आ, हम लोग बोलते हैं कि एक जो बूथ है वो इलेक्शन के लिए रहना चाहिए।
जी।
तो मेरा मानना है कि बूथ ये इलेक्शन के साथ संबंध, सेवा और मित्रता, प्यार इसमें भी रहना चाहिए।
हम्म, हम्म।
तो इसमें corona का जब पीरियड आया, जब सब बंद था, तब हमने हर बूथ पर बड़े पैमाने पर ऑक्सीमीटर से ऑक्सीजन चेक करना, टेम्परेचर चेक चेक करना, उनको बीपी चेक करना, उनको बूस्टर डोज देना, दवाइयाँ देना, ये सब काम हमने प्रभाग के डॉक्टर की एक टीम बनवा के की हुई है।
जी, बिल्कुल। हम्म, हम्म। हम्म, हम्म। हम्म, हम्म।
ये अलग काम था। उसके बाद वसुंधरा दिन पर भू भू अलंकरण बड़ी रंगोली निकालना, फिर वहाँ पे महिलाओं को बुलाना, पक्षियों के लिए चारा पानी की व्यवस्था करके देना, ये सब काम किए गए हैं।
हम्म।
अभी फिलहाल अभी अपना गुड़ी पाड़वा पर एक रैली निकलती है।
हम्म, हम्म।
अभी ये रैली का तेरहवा साल होगा हमारा मैडम।
जी। हम्म।
तो पहले एक ही रैली निकलती थी, फिर दो, दो की चार हुई, और चार की तेरह की। ये पहली रैली से ये काम मैं देख रही हूँ।
अच्छा। मतलब हम कह सकते हैं कि आप जो ये छोटे-छोटे उपक्रम चलाती है तो कहीं ना कहीं जो है महिलाएं अपनी समस्याओं को भी आप तक पहुंचाती है और बहुत इजी वे में जो है आप उनकी समस्याओं को भी सुलझाने की कोशिश करती है।
हाँ बिल्कुल, बहुत सरल, बहुत सरल माध्यम है वो महिला तक पहुंचने का, और महिला अपने तक तक आती है और बताती है कि नहीं ऐसा ऐसा हुआ है।
जी बिल्कुल, क्योंकि अगर आप इस तरह के छोटे-छोटे उपक्रम ले रही है तो जाहिर सी बात है कि आपकी एरिया की जो समस्या है वो बहुत बड़ी नहीं हो पाएगी, क्योंकि हर 15 दिन या 20 दिन में अगर आप एक उपक्रम लेती हैं तो आपको उस पीरियड की सारी समस्याएं पता चल जाती है।
हमने
मैम, मैं बात कर रही थी कि आपके एरिया में जो आप छोटे-छोटे उपक्रम चलाती है तो उससे कहीं ना कहीं जो है महिलाओं की बहुत सारी समस्याएं से जो है आप अवगत हो जाती है, क्योंकि हमने सुना है कि अब हर 15 दिन 20 दिन एक महीने में आप जो एक छोटा सा जो है ब-, महिलाओं की बैठक लेती हैं तो उसमें उनकी समस्याएं जो हैं आपको पता चल जाती है। लेकिन मैं पूछना चाहूंगी कि राजनीति में आपके हिसाब से महिलाओं का सहभाग जो है कितना होना चाहिए, और राजनीति तो दूर, आपके एरिया में आपको क्या लगता है कि महिलाओं को आप आगे बढ़ने के लिए, मोटिवेट करने के लिए किस प्रकार से उनको सहयोग करती हैं?
बहुत अच्छा सवाल है मैडम, क्योंकि मैं चाहती हूँ कि हर जगह महिला ने अपनी अपनी जगह ले ले ली है।
हम्म, हम्म, हम्म।
फिर वो इंजन भी चलाती है, विमान भी चलाती है और सब कर लेती है।
बराबर।
लेकिन राजनीति में मैं चाहूँगी कि बिल्कुल महिलाएं आनी चाहिए, क्योंकि महिला जो कर सकती है शायद कोई नहीं कर सकता। महिला को पता है कि क्या प्रॉब्लम होने वाली है। मैं ऐसा नहीं कहूँगी कि पुरुष नहीं कर सकते, पुरुष भी कह सकते कर सकते हैं, लेकिन एक महिला का जो संपर्क है, पुरुष जाएगा तो ड्राइंग रूम में बैठेगा, लेकिन महिला जाएंगी तो वो किचन तक जाएगी और उसका जो संपर्क रहता है वो बहुत बड़ा रहता है।
जी। हम्म। जी बिल्कुल। हम्म, हम्म।
इसलिए महिलाओं ने यहाँ पे आना चाहिए। और जब महिला आती है तो हम लोग सिर्फ फिफ्टी परसेंट आरक्षण बोल रहे हैं, तो फिर उसको वो फिफ्टी परसेंट आरक्षण के लिए जो महिला काम कर रही है, जब जब वो, वो वहाँ पे आरक्षण दिया जाएगा तभी ये सफल होगा मैडम।
हम्म, हम्म।
और बहुत बड़े पैमाने पर महिला महिलाओं ने राजनीति में आना चाहिए, अच्छी राजनीति बनने के लिए।
बिल्कुल।
एक शरीर को अगर कोई दुखता है या कोई बीमारी हो जाती है तो हम उसको एंटीबैक्टीरियल का इंजेक्शन देते हैं।
हम्म, हम्म। जी।
एग्जैक्टली सेम यही कारण है कि महिलाओं ने राजनीति में आना चाहिए।
और आप अपने एरिया की महिलाओं को आगे बढ़ने के लिए, मोटिवेट करने के लिए क्या करती हैं?
बिल्कुल, अभी मैंने महिला दिन का कार्यक्रम लिया, लेटेस्ट अभी अपना आठ मार्च का ये सब महिला दिन के कार्यक्रम चालू है।
हम्म, हम्म, हम्म। जी बिल्कुल। हाँ, हाँ, हाँ।
तो आ, मैंने जो महिलाओं का ग्रुप बनाया है उनको संचलन नहीं आता, उनको आभार प्रदर्शन नहीं आता, तो मैंने उन्हीं महिलाओं को बोला कि आपको ये करना है, आपको स्वागत करना है, तो आपको संचलन करना है, आपको आभार प्रदर्शन करना है, आपको ये इतना बोलना है, आपको इतना परिचय देना है।
हम्म, हम्म। अच्छा। अच्छा। हम्म, हम्म। हम्म।
तो वो उन्होंने बोला मैडम नहीं आएगा। मैंने कहा, मैंने उनको लिख के दिया, लिख के पढ़ के आप करो।
हाँ, हाँ।
और जब उन्होंने किया तो उनका बोला हाँ हमको तो आ जाएगा।
क्या बात है।
मैंने कहा अभी अगली बार मैं लिख के नहीं दूंगी, आपको लिखना भी है, आपको बोलना भी है।
हम्म, हम्म, हम्म।
तो मैं चाहती हूँ कि हर महिला को डायस मिले, हर महिला को माइक मिले, उसको बोल बोलने की बिल्कुल छूट मिल जाए, वो उसकी मन की बात कह सके, ये मैं बहुत दिल से चाहती हूँ।
हम्म। बिल्कुल। जी। अ, मैम मैं ये पूछना चाहूँगी कि कई बार हम देखते हैं कि सरकारी योजनाएं जो हैं वो आती तो है लेकिन प्रॉपर जनता तक नहीं पहुंच पाती है, तो एज अ नगर सेविका आप किस प्रकार से जो है जनता तक ये सारी योजनाएं पहुंचाती हैं?
मैं एक नगर सेविका भी हूँ, लेकिन उसके पहले मैं भारतीय जनता पार्टी की एक सच्ची कार्यकर्ता हूँ।
हम्म।
तो जब भी कोई भी योजना इम्प्लीमेंट होती है केंद्र से या केंद्र सरकार से या राज्य सरकार से, तो हमारी जो सिस्टम लगी हुई है भारतीय जनता पार्टी की, वो सिस्टम सिस्टम ही ऐसी लगी हुई है कि वो नगर से मंडल आएंगी, मंडल से प्रभाग में आएंगी, प्रभाग से बूथ स्तर पर आएंगी और बूथ का जो बूथ प्रमुख है, बूथ के कार्यकर्ता है, नगर सेवक है, पदाधिकारी है, वो सब वो बूथ में वो योजना को कार्यान्वित करने में मदद करते हैं।
हम्म, हम्म, हम्म।
तो कुछ भी योजना, फिर जनधन की योजना है या वैक्सीनेशन के काम कैंप हम आपने देखे होंगे कि कितने पैमाने पर हर बूथ पे लगे, बूस्टर डोज के कैंप लगे, हर बूथ पे लगे।
हम्म,
तो ये सब इम्प्लीमेंट करने का काम भी हमारे कार्यकर्ता, हमारे पदाधिकारी, हमारे बूथ प्रमुख बहुत ही तत्परता से और दिल से करते हैं।
हम्म।
इसीलिए जो भी योजना आती है वो पूरी की पूरी जनता तक पहुंचती है, ना कि एक रुपया निकाला और दस पैसे मिले, ऐसा वाला कुछ नहीं होता। एक रुपया निकला है तो एक ही रुपया वो नागरिक को मिलेगा, सौ रुपये निकले हैं तो सौ ही रुपये वो नागरिक को मिलेंगे। इतना सच्चे दिल से हम लोग सब कार्यकर्ता काम करते हैं।
क्या बात। मैम जैसे कि आपकी उपलब्धि भी तो हमने जाना और बहुत सारी चीज़ें होती हैं जो जनता तक नहीं पहुंच पाती है। ऐसे में आपने समय समय पर जनता तक सरकारी योजनाएं हो या फिर किसी भी प्रकार की उनको कोई भी समस्याएं हो रही है तो वो पहुंचाने का काम किया है। वाकई में आपका जो कार्य है वो काबिल तारीफ है। आखिरी सवाल मेरा ये रहेगा कि हमारे दर्शकों को आप क्या मैसेज देना चाहेंगे?
अभी तो सबसे पहले तो सभी महिलाओं को हम लोग महिला दिन मना रहे हैं, महिला सप्ताह मना रहे हैं, तो बहुत बहुत शुभकामनाएं।
जी।
मैं महिलाओं को महिलाओं को ये बताना चाहूँगी कि आपके मन को लगता है कि मैंने ये करना चाहिए तो आप ज़रूर कीजिए, ना कि किसी का अनुकरण करिए। आप आपके आपके मन के हिसाब से काम करिए, जिसमें आपको समाधान मिलता है, जिसमें आपको एनर्जी मिलती है, ना कि आपकी एनर्जी जा रही है, वो काम करिए। और दर्शकों को तो ज़रूर ये कहना चाहूँगी कि अभी गुड़ी पाड़वा, रामनवमी सब आने वाली है, तो उसमें दिल से आप भाग लीजिए और हमेशा खुली नज़रों के साथ, अपने दिमाग के साथ सोचकर काम करिएगा, यही कहना चाहूँगी।
क्या बात है। दोस्तों, नगर सेवक आपके द्वार इस कार्यक्रम में आज हमारे साथ उपस्थित हुई थी नगर सेविका प्रभाग क्रमांक 22, साथ ही सभापति गांधी बाग जोन की, इसके अलावा समाज सेविका श्रद्धा पाठक मैम। मैम एक बार फिर आपका हमारे स्टूडियो में आने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।
धन्यवाद मैडम।
खास मुलाकात इस कार्यक्रम के नगर सेवक आपके द्वार इस कार्यक्रम के तहत फिलहाल के लिए इतना ही। बाकी खबरों के लिए आप देखते रहिए INBCN NEWS. नमस्कार। झूठ के तह तक जाकर पहुंचाएंगे आपको सच्चाई तक, आपको मिलेंगे आपके हर सवाल के जवाब, क्योंकि आपके वार्ड के नगर सेवक से करेंगे हम सीधे सवाल, देने होंगे उनको सभी सवालों के जवाब। क्या कहता है ये पांच साल का अनुभव, क्या किया, क्या कर सकते थे, ऐसी तमाम बातों की चर्चा के लिए हम आपके सामने ला रहे हैं हमारा नया कार्यक्रम नगर सेवक आपके द्वार।